चलिए गाइस स्टार्ट कर लेते हैं with our next question, question number 2 of COST SHEET। अभी आप लोगों को COST SHEET का एक बेसिक question आ चुका है, तो आगे जाके questions are not going to be tough for you all. As I told you all, first question के ना बहुत ज्यादा टाइम लगता है और उसके बाद हर एक नेक्स्ट question के ना बहुत कम टाइम लगने वाला है। Okay, that's what we are going to be seeing in this question. ठीक है, तो स्टार्ट कर लेते हैं। एक छोटा सा चीज हम लोगों ने अभी तक Costing के अंदर क्या करके रखा हुआ है, difference between Costing and financial accounts first lecture में किया, types of cost first lecture के अंदर किया, COST SHEET का एक्सप्लेनेशन सेकंड लेक्चर के अंदर किया। COST SHEET के अंदर से हम लोग क्या बोल देते हैं, ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट तक all the things, all the cost are dependent upon quantity produced of finished goods plus WIP। लेकिन WIP का क्वांटिटीज हमारे पास शायद नहीं होने वाला है, तो इसके लिए हम लोग पर यूनिट नहीं निकाल पाते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद WIP stock adjust हो जाता है, फिर उसके बाद यहाँ पर नेट फैक्ट्री कॉस्ट आ जाता है, उसके बाद Administration which are related to Production आ जाता है, और उसके बाद यहाँ पर आ जाता है तुम्हारा ये वाला चीज। ये वाला चीज मतलब तुम्हारा जो कॉस्ट ऑफ Production है, नेट फैक्ट्री कॉस्ट से लेके कॉस्ट ऑफ Production तक everything gets dependent upon quantity produce. तो पर यूनिट निकालने के लिए हम लोग किससे डिवाइड कर लेते हैं, क्वांटिटी प्रोड्यूस। उसके बाद फिनिश गुड्स का स्टॉक एडजस्ट होता है, उसके बाद आ जाता है COGS, and then in this case we divide everything by quantity sold. ठीक है, अच्छा एक और चीज, शायद तुम लोगों ने भी ये वाला चीज वो सोचा होगा, मेरे को अभी तक तो वो पूछा नहीं है। Raw Material stock is always valued at purchase cost. हमारे फर्स्ट question के अंदर Raw Material के स्टॉक का वैल्यू ही दिया हुआ था। WIP stock is valued at cost. Cost के अंदर चार कॉस्ट आ जाएंगे, DM, DL, DE और उसके बाद factory overheads excluding that, that you all are aware. और उसके बाद finished good stock is valued at cost. Cost के अंदर पांच तरीके के कॉस्ट आ जाते हैं, DM, DL, DE, factory overheads excluding that, और फिर वो Administration which is related to Production. ठीक है, और ये पांच चीजें वैसे भी तुम्हारे सीओपी के अंदर होती हैं, so therefore we can always be saying कि sir finished good stock is always valued at cost of Production. ठीक है, अच्छा याद रखना तुम्हारे इस चैप्टर के अंदर ना ऐसा कोई भी question मैंने नहीं डाला है जहां पर WIP stock का वैल्यूएशन हमको करना होगा। कोई बोल सकता है क्यों? क्योंकि उसके लिए अलग से एक चैप्टर है कॉल्ड एज Process Costing. जब उस चैप्टर पे पहुंचेंगे तभी वो चीजों के बारे में बात करेंगे। इस चैप्टर के अंदर हमेशा आपको WIP का स्टॉक रुपीस के अंदर दिया ही होगा। ओके, तो इससे चलो स्टार्ट कर लेते हैं question नंबर 2 से। पढ़िए, A company gives the following data for a month. ठीक है, Production of finished goods 25,000 units, sales of finished goods 26,000 units, direct material 50,000 kgs at the rate of rupees 2, direct labor 40,000 hours paid at the rate of rupees 5 per hour. तो ये तुम्हारा शायद फर्स्ट question के अंदर नहीं हुआ था, लेकिन इस question के अंदर हो रहा है। तो डायरेक्ट मटेरियल 50,000 kgs purchase किया एट व्हाट रेट, 2 रुपीज। तो अपना परचेजेस का रुपीज फिगर कितने का हो जाएगा, 1 लाख, that is 50,000 kgs into 2। उसके बाद direct labour 40,000 hours at the rate of rupees 5, so 40,000 hours worker लोगों ने काम किया, उनको at the rate of 5 rupees हम लोगों ने पे किया, सो देयरफॉर कितना हो जाएगा, 2 लैक्स। आगे अभी इसके बाद ध्यान से factory rent for the month, factory rent for the month, factory rent, अभी जरा सोचो तुम्हारे पास बाइफर्केशन होता है ओवरहेड्स का। In this particular case factory rent, यार फैक्ट्री रेंट, फैक्ट्री रेंट किधर आता होगा? मेरे ख्याल से एक ही ऑप्शन है यार, this is nothing but factory overheads. DM तो है नहीं, डीएल तो है नहीं, डीई तो है नहीं, क्योंकि डीएम, डीएल और डीई जो होते हैं all of them are basically what, those are variable cost, those are variable cost, हर यूनिट के लिए लगना चाहिए। फैक्ट्री रेंट हर यूनिट बनाते हो तो रेंटल तो नहीं पे करते, तो फैक्ट्री ये फिर भी फैक्ट्री का कॉस्ट है, तो ऑब्वियसली और कोई हेड तो बच ही नहीं जाता, that is factory overhead. Depreciation on plant and machinery obviously यार वो किधर आने वाला है, फैक्ट्री ओवरहेड्स, ठीक है। आगे सैलरी टू फैक्ट्री मैनेजर, ये वाला चीज ऑफ कोर्स किधर आने वाला है, Administration which is related to Production, okay, तो इसके लिए अलग से एक हेड है, okay, that you all are aware. Salary to office secretary, okay, salary to office secretary, सब लोग मेरे को बताओ, this is administration which is general, ठीक है। आगे ऑफिस रेंट, ऑफिस का रेंट यार, तो ये तो Administration ही हो गया, General. उसके बाद एडवर्टाइजमेंट, तुम्हारे हिसाब से एडवर्टाइजमेंट जो है बेटा वो किधर आ जाएगा, एस एंड डी के अंदर ना, so S and D, selling and distribution. Bad debts 2 minute के बाद बात करता हूं। Salary of sales women, salary of sales women, sales women का काम क्या होता है कि सेल्स बढ़ाओ यार, कंपनी का डोर टू डोर वो मार्केटिंग वगैरह करो, या फिर <coughs> कोई एक दुकान में बैठ के जो भी लोग आएंगे उन लोगों को गुड्स बेचने का ट्राई करो, तो ऑब्वियसली इट इज S and D, ठीक है। बैड डेट्स बच गया, मैं बात करता हूं उसके बारे में आगे। Stock at the beginning of the month of raw material 50,000 kg, sorry 5,000 kg at the rate of 1.5. WIP 60,000 rupees, ठीक है। Finished goods 2,000 units at the rate of 16. Stock at the end of the month, Of Raw Material 10,000 kgs, of WIP 70,000 rupees, और उसके बाद फिनिश गुड्स question mark. पिछले question के अंदर भी अपने को फिनिश गुड्स जो है वो यहां पर नहीं दिया हुआ था, इस question के अंदर भी नहीं दिया हुआ। एक और चीज इस question के अंदर जो अलग था, रॉ मटेरियल्स का closing stock तुम्हारे पास केजीज के अंदर था, किसके अंदर नहीं था, रुपीस के अंदर, तो वो भी एक बड़ी बात है। Prepare cost sheet assuming that company follows FIFO method for valuation of stock. Prepare cost sheet assuming that company follows which method? FIFO method for valuation of stock. तो चलो ठीक है, तो यहाँ पे बाकी मेथड्स हम लोग नहीं दिखाएंगे। जो भी स्टॉक है, जो भी स्टॉक अपने को वैल्यू करने का है, all of them will be getting valued based upon which particular method? FIFO method. ठीक है। अच्छा, बैड डेट्स के बारे में अभी अपने को बात करने का है। ठीक है, दुनिया में ना कई एक्सपेंसेस हैं जिसके बीच में ना लड़ाई होती रहती है कि ये वाला एक्सपेंस किधर आएगा। अभी अगर मैं तुम लोगों से फर्स्ट इंप्रेशन पूछूं, first impression, first impression, sir bad debts किधर आएगा, तो तुम लोग बोलेगा सर बैड डेट्स तब होता है जब भी सेल्स होता है, जब भी क्रेडिट सेल्स होता है, तो सर वो तो एसएनडी के अंदर आएगा। That is one view. ठीक है, एक और व्यू है कि ना bad debts is a financial expense, ये भी बहुत पॉपुलर व्यू है। मैं तुमको ना दोनों चीजों का लॉजिक कोई एक स्टोरी से वो समझा रहा हूं ताकि I can try to tell you कि ये बैड डेट्स जो है सेम एक्सपेंस एसएनडी भी हो सकता है, सेम एक्सपेंस शायद फाइनेंशियल भी हो जाए। ठीक है, तो स्टोरी गोज लाइक दिस। एक कंपनी था जो गुड्स बना देता था, बना देता था लेकिन बिकता नहीं था। तो ये कंपनी, कंपनी ने सोचा यार लोग हमारा गुड्स क्यों नहीं खरीदते। They came to an answer कि ना because जो उनका गुड्स है ना वो लोग सिर्फ कैश बेसिस के ऊपर ही बेचते हैं, क्रेडिट किसी को देते ही नहीं। तो लोगों के पास उस वक्त उतना पैसा नहीं होता, तो वो लोग यहां पर ये वाला गुड्स कभी खरीद ही नहीं पाते। तो ये कंपनी ने क्या करना स्टार्ट किया, उन लोगों ने ना गुड्स क्रेडिट के ऊपर देना स्टार्ट कर दिया। जब क्रेडिट के ऊपर दिया तो obviously more people were attracted, क्योंकि उनको इमीडिएट पेमेंट जो है वो नहीं करना है, सेल्स बढ़ता गया। कई लोगों ने गुड्स खरीद के क्रेडिट पीरियड के ना पैसा दिया, कई लोग भाग गए, अपना तो बैड डेट्स हो गया। तो अभी ये वाली कंपनी ने सोचा यार हमारा बैड डेट्स क्यों हुआ, तो बैड डेट्स इसलिए हुआ क्योंकि आपने सेल्स क्रेडिट के ऊपर किया। क्रेडिट के ऊपर सेल्स क्यों किया? क्योंकि हम लोग सेल्स बढ़ाना चाहते थे। तो any expense that is incurred for promoting sales should be SND. अगर आप लोगों को ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो आप उसको एसएनडी करके लिख देना, ठीक है। लेकिन एक और व्यू भी है, एक और व्यू इस स्टोरी का दूसरा पार्ट, ओके, या फिर सम डिफरेंट सिनारियो, मतलब कुछ ऐसा हुआ, एक बंदा जो है गुड्स बेचता था, एक्सेलेंट गुड्स, ओके, मेरा फ्रेंड था, गुड्स वगैरह वो बेचता था, एक्सेलेंट गुड्स, मैं हमेशा खरीदता था, जैसे ही खरीदता था पैसा देके मैं बाहर आ जाता था कि फ्रेंडशिप असाइड, लेकिन भाई तू पैसे ले।
अभी मैं इस बार उस बंदे के पास गया, मैं बोला भाई ये वाली चीज तो मेरे को दे दे। बोलता ठीक है। मैंने बोला कितना पैसा हुआ? बोलता तुझसे पैसे मैं थोड़ी लूंगा। मैंने बोला ठीक है तो फिर मैं जाता हूं अभी और क्या। बोलता नहीं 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 तू जा मत, हम लोगों ने एक नया पॉलिसी स्टार्ट किया है, कस्टमर को चाहिए ना चाहिए हम लोग उसको 20 डेज का क्रेडिट देते हैं, whether he wants और does not want we will give him 20 days का क्रेडिट। मैंने बोला थैंक यू, पक्का? बोलता हाँ तू जा, 20 दिन के बाद आ जाना, पैसे दे जाना। मैंने बोला चल ठीक है, 20 दिन तक मैं बैंक के अंदर पैसा डाल के इंटरेस्ट तो खाऊं। बोलता 20 दिन के बाद आना। मैंने बोला चल ठीक है। मैं भाग गया उधर से, मैं हमेशा के लिए भाग गया। अभी वो बंदा सोचेगा मेरा बैड डेट्स क्यों हुआ, इसलिए तो नहीं हुआ because he wanted to promote his sales. मैं तो वैसे भी गुड्स खरीद रहा था, मैं तो पैसे दे ही रहा था। वो बोलता कैश दे, मैं कैश देता। वो बोलता 15 दिन या 20 दिन के बाद आ, ओके मैं कभी आया ही नहीं। तो ये वाला एक्सपेंस इसलिए नहीं हुआ क्योंकि he wanted to promote his sales, मतलब उस लॉजिक से वो एसएनडी तो है नहीं, और कोई और हेड के अंदर ये वाला चीज तो आ भी नहीं सकता शायद। ये वाला चीज जो है ऑफिस का खर्चा तो नहीं है, it is not incurred for management of the office, it is not factory overheads, it is not direct material, not direct labour. Okay, तो ये वाला चीज फिर किधर आ जाएगा, फाइनेंशियल एक्सपेंस। ओके, तो दुनिया में ना कई एक्सपेंसेस ऐसे होते हैं जिनका ना लड़ाई चलता रहता है कि ये वाला एक्सपेंस किधर आएगा किधर आएगा। तो तुम्हारे सिलेबस के हिसाब से कई लोग बोलते हैं कि बैड डेट्स इज एसएनडी, कई लोग बोलते हैं फाइनेंशियल। ऐसा कोई भी डिस्प्यूटेड एक्सपेंसेस होएगा ना, दोनों में से एक चीज कर लेना, write down the note for the other one. ठीक है, तो ऐसा लिख सकते हो, we treat bad debts as selling and distribution overheads, alternately it can also be treated as a financial expense. ठीक है, चलो ये हो गया तुम्हारा question का सारा का सारा एक्सप्लेनेशन। अभी अपने को COST SHEET स्टार्ट करना है। जब हमको COST SHEET स्टार्ट करना होता है, हम लोग को चार चीजों की जरूरत पड़ती है। कौन सी चार चीजों की? Opening stock of finished goods, closing stock of finished goods, quantity produce, quantity sold. और अगर चारों में से एक भी मिसिंग होएगा, एक टी अकाउंट बनाएंगे, आंसर लेकर आएंगे। हम लोगों ने ऐसा काम किया हुआ है। तो यहां पे देखो क्वांटिटी किन किन चीजों का है, क्वांटिटी किन किन चीजों का है, बराबर से जरा देखना। Production of finished goods 25,000 है, sales of finished goods 26,000 units है, तो क्वांटिटी प्रोड्यूस और सोल्ड तो है। उसके बाद फिनिश गुड्स का ओपनिंग स्टॉक भी है हमारे पास 2000, लेकिन अपने पास closing stock यहां पर नहीं है। ठीक है, तो एक closing stock of finished goods का हम लोग को यहां पर एक नोट वगैरह तैयार करना पड़ेगा। ओके, तो एक काम जरा करो, लिखो पहले फर्स्ट, एक काम जरा करो, लाइक ऑलवेज तुम्हारे वर्किंग नोट्स एंड के अंदर आएंगे, ओके, और पहले तुम्हारा मेन आंसर आएगा। तो लिखो जरा please, question number 2, cost sheet for the the cost sheet for the, मेरे ख्याल से यहां पे डेटा मंथ का है ना, मंथ एंडेड, आगे अपने को मेरे ख्याल से डेट्स नहीं दिया हुआ इस question के अंदर। अच्छा, फिर quantity produced of finished goods 25,000 units, ये लिखो। Quantity sold of finished goods 26,000 units, ये लिखो। चलिए अपना एक साइड का COST SHEET जो है वो तैयार करो, पर्टिकुलर्स टोटल पर यूनिट। और यहां पे ना आपके पास एक्सपेंसेस का बाइफर्केशन है, तो मतलब आपके जो हेड होंगे ना थोड़े से बड़े होंगे, तो पूरा पेज वो बना लेना, तुम्हारा यूज हो ही जाएगा। question नंबर 1 के अंदर क्या है, अपने को directly factory overheads, admin, S N D वगैरह वो दिया रहता था, तो इसके लिए अपना थोड़ा सा पेज शायद वो बच गया था। यहाँ पे मेरे ख्याल से तो पूरी साइड तक जाएगा, ठीक है। बना लो प्लीज एक COST SHEET, particulars total per unit. किधर भी लगे that like you know that तुम्हारा जो फॉर्मेट है वो नहीं हो पा रहा, you can pause the video and then you all can restart. Next page पे लिखना working note 1, closing stock of finished goods in units. Closing stock of finished goods in units. चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सुनो, हम लोगों ने उस दिन कुछ ऐसा बात किया था, ये वाला अकाउंट तो बनाने का नहीं, तो अपना वो भी बात हुआ था, ओपनिंग स्टॉक, उसके बाद क्वांटिटी प्रोड्यूस्ड, उसके बाद क्वांटिटी सोल्ड और उसके बाद closing stock. ठीक है, तुम्हारा जो क्वांटिटी प्रोड्यूस्ड है हम लोगों ने यहां पर भी तो वो लिखा ही ना बेटा, 25,000 यूनिट्स। क्वांटिटी सोल्ड जो है 26,000 यूनिट्स। और अब ओपनिंग स्टॉक और closing stock के अंदर से देखो, अपने पास opening stock of finished goods का क्वांटिटी था कितने यूनिट्स का बेटा, 2000।
ठीक है, तो closing stock will become your balancing figure 1000। अच्छा, कई लोग ना ऐसा चीज सोचते रहते हैं, ओके, आई जस्ट रिप्लाई ताकि फ्यूचर में ऐसे डेंजरस थॉट्स ना आए। सर क्वांटिटी सोल्ड 26,000 है, क्वांटिटी प्रोड्यूस तो 25,000 ही है। सर 25,000 बनाया तो 26 कैसे बेचा? बेटा शुरू में भी तो 2,000 यूनिट वो पड़ा हुआ था ना यार, ओके, तो ऑब्वियसली इनफैक्ट वो करने के बाद there will be closing stock of 1000। इस चीज को एक नोट का शेप वो दे देना, तो 1000 आपको बैलेंसिंग फिगर के तौर पर कैसे मिलता है, this plus this minus this. तो यहां पे अभी आप लोग लिख के रखिए, opening stock of finished goods 2000 plus quantity produced of finished goods 25,000 less quantity sold of finished goods 26,000. This will give you closing stock of finished goods. तो closing stock of finished goods बेटा कितने यूनिट्स का आ जाएगा, 1000। ठीक है। अच्छा, वर्किंग नोट 2, एक चीज अपने मन के अंदर अभी वो डिसाइड कर लेना, बैड डेट्स को तुमको कैसे ट्रीट करने का है। जो भी करोगे I will always want a working note for it. जो भी करोगे उसके लिए अपने को एक नोट की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो working note 2 in this case तुमको क्या करने का है, बैड डेट्स को एसएनडी लेने का है कि फाइनेंशियल एक्सपेंस? एसएनडी ले ले, ठीक है। तो यहां पे अभी एक नोट जरा लिखना, bad debts is considered as a S&D overheads. Alternately, it can be taken as a financial expense and ignored from cost sheet. चलिए हो गया। अभी अपना जो COST SHEET है बेटा वो स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. कई चीजें I am trying to write down the words first, numbers थोड़ी देर के बाद लिखता हूं, ठीक है। तो यहां पे सबसे पहले आ जाता है डायरेक्ट मटेरियल कंज्यूम्ड।
Opening stock, add purchases, less closing stock. उसके बाद यहां पे आ जाएगा डायरेक्ट लेबर, उसके बाद यहां पर आ जाएगा प्राइम कॉस्ट, उसके बाद आ जाएगा add factory overheads. Just as a reminder बेटा, फैक्ट्री ओवरहेड्स के अलग-अलग नाम जरा मेरे को बताओ एक बार। Factory overheads, works overheads, manufacturing overheads, Production overheads, आपको जो भी नाम यूज करने का है, ठीक है। और इस question के ना फैक्ट्री ओवरहेड्स की काफी चीजें थी, ठीक है। तो फैक्ट्री ओवरहेड्स का बेटा क्या क्या था, I am just trying to be writing down. एक यहां पे फैक्ट्री रेंट आ जाएगा, फिर depreciation on plant and machinery आ जाएगा, फिर, अ, सैलरी टू फैक्ट्री मैनेजर वो तो उधर चला जाएगा, उसके बाद सैलरी टू ऑफिस सेक्रेटरी वो भी Administration के अंदर ही जा रहा है, लेकिन वो General वाले के ना ऑफिस रेंट, बस मेरे ख्याल से यहाँ पे और तो कुछ नहीं है, बाकी सारा का सारा वो एस एंड डी ही था, ठीक है। तो ये चीज को हम लोग क्या बोल देंगे, ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। उसके बाद add opening stock of WIP less closing stock of WIP। अच्छा, फिर उसके बाद यहां पे Administration overheads, Administration को एग्जाम्स के अंदर भी एडीएम करके लिखोगे, that is all fine, related to Production. और वैसा एक ही एक्सपेंस है ना, तो इसी के आगे वो लिख देना that is salary to factory manager, या नेक्स्ट लाइन पर भी वो अंडरलाइन करके वो लिखोगे, दैट इज ऑल फाइन, लेकिन एक ही एक्सपेंस है तो चल जाएगा। अच्छा, इस टोटल को हम लोग क्या बोल देते हैं बेटा, कॉस्ट ऑफ Production, और ब्रैकेट के अंदर कुछ ना कुछ लिखते हैं, वो लिखेंगे थोड़ी देर के बाद। उसके बाद Add opening stock of finish goods, यहां पे भी हम लोग यूनिट्स लिखते हैं। Less closing stock of finish goods, वो भी हम लोग लिख देते हैं। फिर उसके बाद आ जाता है COGS, वो भी हम लोग यहाँ पे यूनिट्स लिखते हैं, ठीक है। चलिए पहले इतना अपना जो question है वो खत्म कर लेते हैं, फिर इसके बाद की कहानी इसके बाद कर लेते हैं, ठीक है। तो let's start. कैल्सीज रखना अगर मैथ्स के अंदर इतने अच्छे वो नहीं हो तो, एंड एग्जाम्स के अंदर in any case your calci is allowed, so not a problem, ठीक है। तो स्टार्ट कर लेते हैं opening stock. Obviously this will be opening stock of Raw Material, correct. Opening stock of Raw Material in this case 5000 kgs, लेकिन मेरे को केजीज तो नहीं चाहिए, एट द रेट ऑफ 1.5। तो यहां पर ना अपने पास ओपनिंग स्टॉक 5000 केजीज का था एट द रेट ऑफ 1.5, तो दिस इज 7500, ठीक है। This is opening stock. आगे purchases, purchases of Raw Material, देखो जरा किधर ना किधर तो दिया रहेगा अपने को, इधर दिया हुआ था 50,000 kgs at the rate of rupees 2 per unit. तो यहां पे ब्रैकेट के अंदर लिख रहा हूं 50,000 kgs at the rate of rupees 2, तो ये कितना आ जाएगा 1 लाख, ठीक है। आगे closing stock, closing stock जरा चेक कर इधर कितने केजीज का है, 10,000। अभी ये तो बेटा 10,000 केजीज है ना, this has to get valued. First question के अंदर ये वाला अमाउंट भी अपने को दिया हुआ था, लेकिन यहां पर तो नहीं दिया हुआ, तो अभी फिर कुछ ना कुछ सोचो। पहले मेरे को एक question का आंसर दो जरा। Raw Material stock is always valued at, Raw Material stock is always valued at purchase cost, ठीक है। लेकिन याद रखना 1.5 भी परचेज कॉस्ट है, 2 रुपीज भी परचेज कॉस्ट है। Although 2 rupees is purchase cost of this year and 1.5 is a purchase cost of last year, okay. Whether it will get valued at 1.5 or 2 or somewhere in middle, okay, that depends upon the method that you will follow. सबने अपने को बोला follow which particular method, FIFO. तो अब सब लोग मेरे को जरा बोलो, if I'm going to be following FIFO method, so 10,000 kgs will get valued at, at 2 rupees. तो यहां पे at the rate of rupees 2 ये आ जाएगा 20,000। कुछ भी लाइफ के अंदर आज के बाद रूल याद रखना, question नंबर 1 के अंदर मैंने नहीं बोला था क्योंकि वो फर्स्ट question था। फ्यूचर के अंदर कोई भी सब्जेक्ट तुम करेगा, कोई भी सब्जेक्ट, हाँ कोई भी सब्जेक्ट तुम लोग वो करेगा तो ऑलवेज कुछ भी लेस करोगे तो ब्रैकेट के अंदर रखा करो, वरना एग्जाम के अंदर ही भूलोगे पक्का कि लेस करने का था। Okay, these are small little things, have correct habits in exams that will be helping you all. 7500 plus 1 lakh less 20,000, this will be 87,500.
Direct labour, direct labour in this case देखो वो दिया हुआ था, वर्कर लोगों ने कितने घंटे काम किया बेटा, 40,000 hours. You are paying them at what particular rate, 5 per hour. तो उन लोगों को मतलब अपना कितने रुपीस का खर्चा हो गया, 40,000 kgs at the rate of rupees 5। तो ये वाला फिगर कितना आ जाएगा, 2 लैक्स। प्राइम कॉस्ट कितने का आ जाएगा, 287,500। ठीक है, आगे फैक्ट्री रेंट इनर कॉलम में लिखेंगे प्लीज। फैक्ट्री रेंट जो है 35,000 inner column. Depreciation on plant and machinery 45,000। ठीक है, तो ये वाला चीज यहां पर कितने का आ जाएगा, 80,000, 367,500। उसके बाद add opening stock of WIP 60,000 less closing stock of WIP 70,000. So therefore this will be 60,000, this will be 70,000, 357,500. ठीक है, चलो सुनो, अभी वही वाली चीजें जो question नंबर 1 के अंदर भी हुआ था। पहले मेरे को जरा बोलो इस question के अंदर WIP stock है क्या? I am not saying quantity, I am just asking you all, WIP stock है क्या? है ना यार, 60,000 और 70,000 वही तो है। अच्छा, लेकिन इसका क्वांटिटीज है क्या question के अंदर? सर नहीं है। तो अगर क्वांटिटीज नहीं है, मेरे को बोलो क्या क्या कंप्यूट नहीं हो सकता? सर ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता और ये नहीं हो सकता, क्योंकि ये सबके लिए अपने को quantity produced of finish goods plus quantity produced of WIP की जरूरत पड़ती है, जो अपने पास नहीं है। ठीक है, तो छोड़ दो उसको। WIP का opening stock should be divided by opening stock of WIP का क्वांटिटी, वो नहीं है ना यार, तो यहां पे question मार्क, ये भी अपने पास नहीं है। लेकिन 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 याद रखना, net factory cost and onwards you do not divide by quantity produced of finished goods plus WIP, you divide by quantity produced of finished goods, और quantity produced of finished goods आपके पास 25,000 है, तो this will be 14.3, 357,500 divide by 25,000। ठीक है, चलिए ये वाला जो अपना काम है ये हो गया। अभी हम लोग को आगे चलना है। Administration overheads related to production, that is salary of factory manager. वो इस question के अंदर जरा देखो कितने का था, 10,000। सो देयरफॉर ये वाला चीज जो है 10,000 divide by quantity produced, quantity produced बेटा कितना था, 25,000। सो देयरफॉर 10,000 divided by 25,000, 0.4।
तो ये आ जाएगा 367,500 डिवाइडेड बाय 25,000, या फिर ये दोनों को ऐड भी कर लोगे तो भी बेटा वो चली जाएगा ना, तो दिस विल बी 14.7। चलो तुम्हारा जो ये वाला काम है ये हो गया। अब मेरे को जरा बोलो सीओपी तक कौन से गुड्स का कॉस्ट बच जाता है? सर वही वाले गुड्स का कॉस्ट बचता है विच आर फुल्ली कंप्लीट, क्योंकि WIP तो ऊपर अटक गया। So this is the cost obviously of producing कितना यूनिट्स यार, 25,000। वैसे भी इसको 25,000 से ही डिवाइड किया ना हम लोगों ने, ओके, पर यूनिट बुलाने के लिए, ठीक है। अभी उसके बाद तेरे पास opening stock of finish goods कितने का था, 2000 units. Closing stock of finish goods तो हम लोगों ने ही निकाला 1000 यूनिट्स, और सीओजीएस मतलब कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, तो कितने यूनिट्स बिके थे बॉस, 26,000, ठीक है। अभी उसके बाद अपने को ना इनका वैल्यूएशंस लिखने का है, ओपनिंग और closing stock का अपने को वैल्यूएशन लिखने का है, तो स्टार्ट कर लेते हैं। ओपनिंग स्टॉक जरा देखो ना एक बार, ओपनिंग स्टॉक ऑफ में Raw Material देखूंगा, WIP के finish goods, obviously finish goods 2000 units at the rate of 16, तो पर यूनिट फिगर जो है बेटा वो कितने का है, 16, 16, 16, ओके, तो 16 इंटू 2000, तो ये वाला चीज कितने का आ जाएगा, 32,000। अच्छा अब सब लोग मेरे को जरा बोलना, फर्स्ट question के अंदर भी वही चीज था बेटा, by default we always follow which particular method, FIFO. इस question के अंदर तो वैसे भी देके रखा हुआ है that you should be following which method यार, FIFO मेथड, ठीक है। तो सब लोग मेरे को जरा बोलो ये जो 1000 यूनिट्स है ये किसके अंदर से होएगा, ये वाला चीज 2000 के अंदर से होएगा कि 25,000 के अंदर से होएगा, 2000 के अंदर से, राइट। सो पागल ये किसके अंदर से होएगा, 25,000। एक मिनट, FIFO का मतलब क्या होएगा, जो ओपनिंग स्टॉक, जो गुड्स पहले बनाए वो पहले बिक गए, तो पहले तो 2000 ही बिके ना यार, तो ऑब्वियसली जो लेफ्ट ओवर माल होएगा 1000 वो कितनी क्वांटिटी के अंदर से होएगा, 25,000। So therefore this will get valued at what particular rate, 14.7। कैलसी लो, 14.7 लो इंटू 1000, ये आ जाएगा 14,700। 367,500 प्लस 32,000 लेस 14,700, 384,800। अच्छा अब ना मेरे को पर यूनिट चाहिए, अगर तुमको पर यूनिट चाहिए तो डिवाइड बाय, बोलो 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 बोलो, डिवाइड बाय बोलो क्वांटिटी This is COGS बेटा, COGS मतलब cost of goods sold, so divide by 26,000 units, तो ये कितना आ जाएगा बेटा 14.80, या 14.8 लिखोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है। चलिए ये वाला जो तुम्हारा काम है ये हो गया, बस अभी तुम्हारे बचे कुछ खर्चे जो हैं वो रह गए इधर, तो स्टार्ट कर लेते हैं। मेरे को जरा बोलो COGS के बाद सबसे पहले क्या आता है बेटा, क्या आता है सबसे पहले? General Administration. तो यहां पे जरा लिखना ऐड General Administration overheads. अच्छा, General Administration, salary of office sec of office secretary, salary to, और उसके बाद office rent. Now salary of office secretary is 40,000, उसके बाद ऑफिस रेंट जो है that is 8,000, तो ये कितना आ जाएगा 48,000। आगे आगे नेक्स्ट वाला भी काम खत्म कर ही लेते हैं, add selling and distribution overhead. अच्छा, एग्जाम्स के अंदर अगर थोड़ा सा जल्दी होएगा ना, थोड़ा सा, if suppose you are falling short of time, okay, आप ये दोनों को एक हेड बनाकर भी लिखोगे तो भी चल जाएगा, वैसे भी दोनों COGS के नीचे आते हैं तो इतना कोई फर्क नहीं पड़ता, एक कॉमन हेड का नाम दे देना General Administration slash S and D overheads, ठीक है, तो वैसा करोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है। अभी यहां पर कौन से कौन से खर्चे हैं बेटा? एडवर्टाइजमेंट, तो लिखो इधर एडवर्टाइजमेंट, कितने का था एडवर्टाइजमेंट? 15,000। फिर उसके बाद बैड डेट्स, हम लोगों ने मेरे ख्याल से यहां पर वो वाला चीज वो बोला था कि बैड डेट्स को हम लोग S&D मानेंगे, तो यहां पर बैड डेट्स, बैड डेट्स जो था, बैड डेट्स जो था कितने का था? 10,000, ठीक है, ये भी हो गया। फिर उसके बाद लास्ट वाला अपना चीज salary of sales women, salary of sales women, salary of sales women कितने का हो जाएगा? 25,000। सो 25 प्लस 25 कितना आ जाएगा? 50,000। अच्छा, ये सब का जो टोटल है बेटा क्या बन जाता है? कॉस्ट ऑफ सेल्स। तो 384,800 प्लस 48 प्लस 50,000 मतलब प्लस 98,000 कर लेता हूं, 4,82,800, ठीक है। अच्छा, एक लास्ट चीज, दो लास्ट चीज, सॉरी। एक तो ना इनका पर यूनिट अपने को निकालना बाकी है। मेरे को बोलो COGS onwards everything gets divided by quantity sold, तो क्वांटिटी सोल्ड से फिर डिवाइड कर लो, 48,000 डिवाइडेड बाय 26,000, 1.85 ले लेता हूं, you can round it off up to 2 decimals. 50,000 divided by 26,000, 1.92, ठीक है। उसके बाद 482,800 डिवाइडेड बाय 26,000, 18.57। अच्छा, एक छोटा सा एडवाइस फ्रॉम माय साइड, अगर मानोगे तो अच्छा रहेगा, वरना इतना ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, इतना ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता। मेरा ना ये आंसर 1.85 एग्जैक्ट आंसर नहीं था, कंटिन्यूइंग था। 1.92 भी मेरा कंटिन्यूइंग आंसर था, एग्जैक्ट आंसर 1.92 नहीं था। अगर ये वाले फिगर्स, पर यूनिट वाले फिगर्स कभी भी अगर एग्जैक्ट आंसर्स ना होना, एग्जैक्ट आंसर्स, ओके, मतलब अपने कैल्सी के ऊपर देखोगे तो स्ट्रिक्टली 1.85 नहीं आया था, हम लोगों ने राउंड ऑफ करके 1.85 वो डाल दिया था। अगर कभी ये वाले आंसर्स एग्जैक्ट आंसर्स ना होना तो ना ट्राई किया करो कि ध्यान से सुनना, इसका, इसका और इसका टोटल करके ये वाला फिगर मत लाना, ओके। बेटर इट इज क्या कर सकते हो, ये वाला चीज लो और फिर से क्वांटिटी सोल्ड से डिवाइड कर लो। इस question के अंदर शायद कोई फर्क नहीं पड़ता, even if you take the कैल्सी ना, शायद टोटल सेम ही आएगा, लेकिन किसी ना किसी question के अंदर फर्क पड़ सकता है क्योंकि आप लोग दो अप्रोक्सीमेट का टोटल मार रहे हो, so answer will become more approximate. Okay, I hope you all understand मैंने क्या बोला, ठीक है। चलो, your this work is all together done. कोई बोलते सर आगे आपने दो चीजें बोला था, दूसरा इस question के अंदर ना कोई सेल्स करके आइटम ही नहीं है, तो मैं प्रॉफिट करके कुछ यहां पे निकाल ही नहीं सकता। So this will be your ending of cost sheet also. मैंने एक बार शायद ये वाला स्टेटमेंट तुम लोग को बोल दिया था, अगर किसी भी question के अंदर, अगर किसी भी question के अंदर आ, तुम लोगों को सेल्स नहीं दिया रहता ना, सेल्स एंड प्रॉफिट, तो originally cost sheet cost of sales तक ही होती है बेटा। ओके, कॉस्ट ऑफ सेल्स तक खत्म कर दो, दैट्स इट, ठीक है। चलो, your this question is all together done.
You can also enroll for our other subjects of CA Foundation, CA Inter, CA Final by visiting either www.ajnext.com or www.ajnextonline.com. For any help, call 808-032-4444.
Next question से स्टार्ट करते हैं, but just before I start away with the next question, इस question का जो शॉर्ट्स है वो पढ़ लेते हैं। Okay, so therefore two things हम लोगों ने जो इस question के अंदर किया, आई थिंक उनमें से एक चीज तो पिछले question के अंदर भी किया था, but just as a reminder I have kept it.
Remember that all raw material stocks are always valued at which cost? Purchase cost. That I think you all know that. Finished goods stocks are valued at cost of production. या फिर ऐसे बोलो सर उसके अंदर DM, DL, DE, factory overheads excluding that और Administration आएगा, या फिर ये सब का टोटल COP के अंदर भी तो आ ही जाता है ना यार। So you can directly be saying finished goods stocks are valued at cost of production. Okay, I think that much was enough. चलिए, your this question is done. तो अभी यहाँ पे question नंबर 3 स्टार्ट करते हैं, one of the easiest questions. मेरे को इसके लिए कोई बैकग्राउंड देने की भी कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्टली स्टार्ट कर लेते हैं। पढ़िए, Prepare a cost sheet showing cost per ton of paper manufactured by Snow White Publications in March 2022 under different elements of cost. एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये हेडिंग में फिर से पढ़ता हूं। Prepare cost sheet showing cost per ton, showing cost per ton, prepare cost sheet showing cost per ton. तो यहां पे ना question ने स्पेसिफिकली बोल दिया है कि कॉस्ट पर टन मतलब पर यूनिट वाला जो कॉलम है वो बनाना, ठीक है। इसके बारे में ना एंड के अंदर मेरे को तुमको कुछ लिखवाने का भी है, that I make you all right. Okay, direct materials paper pulps 1100 tons at the rate of 70, other miscellaneous material 300 tons at the rate of 50। तो यहां पे ना डायरेक्ट मटेरियल का आगे भी जाके देखोगे ना कोई स्टॉक्स वगैरह नहीं दिया हुआ है, ओके, बिल्कुल भी नहीं दिया हुआ। लेकिन यहाँ पे दो टाइप ऑफ मटेरियल देके रखे हुए हैं, एक पेपर पल्प्स उसका इतना टन्स यूज हुआ है 70 पर टन, और एक अदर मिसलेनियस, ठीक है। आगे डायरेक्ट लेबर 200 स्किल्ड मैन, ठीक है, for 25 days, okay, at the rate of 6 per day, 175 skilled men for 30 days at the rate of 5 per day, 150 unskilled men for 25 days at the rate of 4 per day, ठीक है। डायरेक्ट एक्सपेंसेस, तो फर्स्ट टाइम शायद ये वाला हेड भी आ रहा है। Special equipment hiring charges and special dies, ठीक है। एक बार सबने बोल दिया ना कि ये दोनों डायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं, तो अभी अपना दिमाग नहीं यूज करने का क्योंकि सबने बोल दिया, ठीक है। आगे वर्क्स ओवरहेड्स बोले तो फैक्ट्री ओवरहेड्स, ठीक है। Variable at 100% of wages, fixed at the rate of 50% of wages, ठीक है। तो वेरिएबल ओवरहेड्स का कुछ दो part, sorry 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 works overheads का कुछ दो पार्ट है, एक वेरिएबल और एक फिक्स्ड। उसके बाद Administration overheads 26313, selling and distribution overheads 56625, finish paper manufactured 1000 tons, और उसके बाद sales at the rate of 400 per ton. तो यहां पे तुम्हारे पास सेल्स दिया हुआ है क्या? सेल्स है ना, तो हम लोग सेल्स तक पहुंचने का ट्राई करेंगे, ठीक है। अच्छा, question है तुम्हारे पास, इसका जो शॉर्ट्स है तुमको थोड़ी देर के बाद वो दिखाई देगा, वो मैंने जानबूझ के तो वो छुपा के रखा हुआ है ताकि I can try to tell you many things. सुनो मेरी बात अभी बराबर से सुनना। हम लोग कोई भी question स्टार्ट करते हैं, आपको चार चीजों की जरूरत पड़ती है। कौन सी चार चीजें? Opening stock of finish goods. देखो इधर opening stock of finish goods, सर इधर किधर स्टॉक ही नहीं है सर, तो मतलब नहीं है, छोड़ दो। Closing stock of finish goods, sir इधर स्टॉक ही नहीं है सर, छोड़ दो। Quantity produced of finish goods है ना बेटा इधर 1000 tons, 1000 tons, this is finished paper manufacture, so 1000 tons, ठीक है। अच्छा क्वांटिटी सोल्ड जरा देखो, क्वांटिटी सोल्ड नहीं है, तो एक सेकेंड, कॉमन सेंस चीज है, देखो समझ में आते कि नहीं। ओपनिंग और closing stock नहीं है, ठीक है ना, शुरू में था ना कुछ एंड में था। कितना पेपर बनाया, 1000 टन्स। ये नहीं बोला कि कितना बेच दिया, तो मतलब हजार ही बेचा होएगा ना, क्योंकि अगर कम बेचते फिर closing stock भी तो होता ना यार। ओके, तो इस question के ना quantity produced will be equal to quantity sold is equal to कितना टन्स बेटा, 1000 टन्स, ठीक है। वो एक चीज याद रखना। अभी एक और चीज ध्यान से अभी जरा सुनो, जो भी मैं बोलता हूं कान खुले करके बराबर से सुनना। इस question के अंदर फिनिश गुड्स का स्टॉक था क्या? फिनिश गुड्स का स्टॉक था क्या? नहीं था ना। मेरे को बोलो पिछले question के अंदर, question नंबर 2 के अंदर था क्या? था ना। तो पिछले question के अंदर ना, पिछले question के अंदर मेरे को ये पर यूनिट कॉलम की जरूरत जबरदस्ती पड़ती है, जबरदस्ती पड़ती है, क्योंकि मेरे को ना ये 14.7 वाला फिगर चाहिए रहता है। 14.7 वाला फिगर आगे जाके मेरी closing stock की वैल्यूएशन के लिए यूज होता है, तो मेरे को पर यूनिट के कॉलम की जरूरत पड़ती है। लेकिन इस question के अंदर कोई स्टॉक ही नहीं है। अगर इस question के अंदर कोई स्टॉक नहीं है तो इस question के अंदर पर यूनिट कॉलम की कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी। लेकिन सामने तेरे को यहां पर बोल दिया कि कॉस्ट पर टन बनाना, अगर सामने बोल दिया फिर मैटर ही खत्म हो गया। ओके, सम से बड़ा कोई है ही नहीं, ना तुम ना मैं। सामने बोल दिया ना कि कॉस्ट पर टन निकालना, तो अपने को कॉस्ट पर टन फिर निकालना पड़ेगा। Is that clear? ठीक है, चलिए तो अभी आंसर से स्टार्ट कर लेते हैं। आ, लिखिए जरा प्लीज, question नंबर 3। यहां पे देखो कंपनी का नाम दिया हुआ है, Snow White Publications, and this is for the month of March 2022। तो यहां पे लिख लेना in books of Snow White Publications. आगे लिखिए COST SHEET for the year, नहीं है बेटा इस question के अंदर, फॉर द मंथ एंडेड, या डेट लिख सकते हो या फिर ऐसे भी लिख सकते हो, वो चल जाएगा, मार्च 22।
अच्छा, एक यहाँ पे टोटल का column, sorry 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 sorry, यहाँ पर क्वांटिटी प्रोड्यूस्ड, ऐसे लिखना जैसे मैं लिख रहा हूं please. Quantity produced is equal to quantity sold is equal to 1000 units, is equal to 1000 units. ठीक है, अभी अपने कॉलम्स बना लो, एक टोटल वाला कॉलम और एक पर यूनिट या फिर पर टन भी लिख सकते हो। यहां पर भी अगर आप लोग चाहो आप लोग यूनिट्स के बदले में वर्ड टन भी लिख सकते हो, ठीक है, वो चलता है, that is all okay in exams. Start कर लें। चलिए, ये इजी question है, 5 मिनट के अंदर अपना question जो है खत्म हो जाएगा। तो यहां पर डायरेक्ट मटेरियल, यहाँ पे कोई ओपनिंग और closing stock of direct material भी नहीं है, तो यहाँ पे आप लोग डायरेक्ट मटेरियल भी लिख सकते हो, डायरेक्ट मटेरियल कंज्यूम भी लिख सकते हो। लेकिन याद रखना इस question के अंदर दो टाइप ऑफ डायरेक्ट मटेरियल हैं, एक यहाँ पर पेपर पल्प्स था और एक यहाँ पे other miscellaneous material, other miscellaneous I am writing, that's enough, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे डायरेक्ट लेबर था। question के ना जरा चेक कर बेटा, डायरेक्ट लेबर भी तीन टाइप का है, तीन type of workers are there, skilled man, semi skilled man, unskilled man. तो मैं यहाँ पे वैसा बाइफर्केशन लिख रहा हूं बेटा, skilled man, semi skilled man, unskilled man, ठीक है। Actually skilled men are those who are bachelors till now, you all, okay. Unskilled are those, those who have already got married. Example अभी तुम लोग वो समझ जाओ। Semi-skilled will be all those people who have actually got engaged or in love. Let's continue. Stupid. Direct expenses. Direct expenses यहाँ पर दो टाइप्स का है, स्पेशल इक्विपमेंट हायर चार्जेस, फिर उसके बाद स्पेशल डाइज। डाइज वो होता है लाइक you know वो पेपर को कुछ कलर देने के लिए वगैरह, वो सब चीज़ें जो इंक टाइप चीज़ें होती हैं, तो यहाँ पे लिख सकते हो स्पेशल डाइज।
ठीक है, तो ये तीनों का टोटल मारेंगे तो इधर यहां पर क्या आ जाएगा बेटा, प्राइम कॉस्ट, ठीक है, ये आ जाएगा। उसके बाद ऐड सम के ना फैक्ट्री ओवरहेड्स के बदले में वर्क्स ओवरहेड्स दिया हुआ है, वो सेम ही टर्म होता है। I am trying to write down exactly the same term जो question के अंदर है, वर्क्स ओवरहेड्स, ठीक है। लेकिन यहाँ पे शायद वर्क्स ओवरहेड्स के भी दो पार्ट थे। दो पार्ट बेटा जी क्या थे, one is variable, one is fixed, ठीक है। अभी ध्यान से सुनना क्योंकि ना मैं पहले ऑलमोस्ट अभी अपना फॉर्मेट जो है वो खत्म कर रहा हूं, ठीक है, उसके बाद मैं आगे वाली कहानी करूंगा। आ, इस सम के अंदर ये वाली टर्म को हम लोग यूजुअली क्या बोलते हैं, ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट, फिर WIP स्टॉक एडजस्ट होता है जो है नहीं इस question के अंदर, तो अपने को क्या मिलता है, नेट फैक्ट्री कॉस्ट। तो अभी हम लोग ग्रॉस और नेट वर्ड क्यों यूज करें यार, ओके, तो यहां पे आप लोग लिख सकते हो फैक्ट्री कॉस्ट, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अभी एक इंपॉर्टेंट चीज ये याद रखना, याद रखना, याद रखना, याद रखना। यहां पे ना देखो Administration overheads दिया हुआ है, लेकिन Administration कौन सा वाला, related to Production, क्योंकि अगर वो करेंगे तो इधर आएगा, if it is related to Production तो इधर आएगा, General है तो नीचे आ जाएगा। अगर कुछ नहीं बोला है तो प्लीज एक अजम्पशन मार के आना that these are assumed to be general Administration, ठीक है, these are assumed to be general Administration, ठीक है। ये वाला अजम्पशन अपने को लिखना है अभी तक, okay, so just keep that particular thing in mind. मतलब यहां पे अभी वो Administration overheads related to Production तो नहीं आएगा, वो तो कुछ है ही नहीं इस question के अंदर, तो ये वाला चीज खुद ब खुद क्या बन जाएगा बेटा, सीओपी। एक और चीज मेरे को थोड़ा सा जगह और रखना चाहिए था। सीओपी के बाद आप लोग क्या एडजस्ट करते हो सर, हम लोग एडजस्ट करते हैं फिनिश गुड स्टॉक जो है ही नहीं, तो मतलब ये वाला चीज खुद ब खुद क्या बन जाएगा, सीओजीएस, ठीक है। अभी आगे ऐड Administration overheads ब्रैकेट में General, ठीक है। उसके बाद ऐड यहां पे सेलिंग ओवरहेड्स भी तो हैं, selling and distribution overheads, selling and distribution overheads. तो आप लोगों को यहां पर क्या मिल जाएगा बेटा, कॉस्ट ऑफ सेल्स, और तो कुछ है ही नहीं ना इस question के अंदर। उसके बाद ऐड प्रॉफिट और सम के अंदर आप लोगों को सेल्स दिया हुआ है, ठीक है। चलो मैंने जानबूझ के पहले फॉर्मेट बनाया ताकि बार बार we are not turning the pages as such, ठीक है। तो स्टार्ट कर लेते हैं। पहले सारी टोटल फिगर्स लिख दूंगा, एंड के अंदर we will find out per unit figures, ठीक है। तो पेपर पल्प्स कितना मटेरियल लगा है, 1100 tons, at what particular rate, 70। So therefore 1100 ton माल यूज हुआ इंटू 70। तो ये वाला चीज इनर कॉलम में लिखना क्योंकि दो टाइप्स हैं।
77 और ट्रिपल जीरो ना, मैंने एक जीरो शायद वो ज्यादा लिख दिया, ठीक है। आगे other miscellaneous material, other miscellaneous 300 tons at the rate of 50। इसके बाद देखो तुम्हारे दिमाग में ये वाला question आया क्या, जो मैं अब तुमको वो बोलने जा रहा हूं, 15 1 2 3। ध्यान से सुनना मेरा question क्या है। तूने मटेरियल यूज किया, right, 1100 ton, ton is weight of a product, no, ton is weight, 1100 ton paper pulp गया, ओके, 300 टन बाकी मिसलेनियस गया, तो टोटल कितना मटेरियल अंदर गया, वेट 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 1400 टन। लेकिन फिर भी फिनिश गुड्स कितना आया, 1000 टन, फिर भी फिनिश गुड्स कितना आया, 1000 टन। तो 400 टन किधर गया? तो बोलते सर WIP के अंदर होएगा, लेकिन WIP stock तो है ही नहीं, तो सारा का सारा फिनिश गुड्स के अंदर ही गया रहेगा। लेकिन अगर सारा का सारा फिनिश गुड्स के अंदर जाता तो फिर फिनिश गुड्स का Production भी तो 1400 टन ही होना चाहिए, होना चाहिए था, लेकिन 1000 टन है, तो बाकी 400 किधर गया रहेगा सर? एक ही ऑप्शन है सर, वो वेस्ट होएगा सर, बराबर है, वेस्ट होएगा। अभी जो कचरा वगैरह होता है वो वो होएगा। तो 400 ton in this particular question is waste only, जो नाली के अंदर वो बहा देंगे अपन सो ऑन वगैरह, ठीक है। कोई ऐसा बोल सकता है सर उसको बेच के कुछ ना कुछ पैसा मिल सकता है, वो वाला चीज मैं एडवांस COST SHEET के अंदर कवर अप करूंगा, इधर नहीं कवर अप करूंगा। मैं तुमको बोला था कई चीजों के जो आंसर हैं वो तुमको एडवांस COST SHEET के थ्रू ही बताऊंगा, when I have discussed almost all the chapters, ताकि तुमको पता चले कि तुम्हारी फाइनल जो एडवांस COST SHEET है उसके अंदर क्या-क्या मिस्टेक्स हैं ऑफ द इंस्टीट्यूट, ठीक है। तो अभी आगे चलते हैं। सो 77,000 प्लस 15,000, this will be 92,000, ठीक है। उसके बाद direct labour skilled men, skilled men in this particular case is, uh, 200 people, 200 लोग हैं, 25 दिन तक काम करते हैं at the rate of 6। So 200 into 25 into 6, कैल्सी मैं एक ही बार बेटा यूज करता हूं। फिर उसके बाद, uh, 175 into 30 into 5, 150 into 25 into 4, ठीक है। उसके बाद वो वाला चीजें मैं कंप्यूट कर लेता हूं। स्पेशल इक्विपमेंट हायर चार्जेस 10,000 का है, स्पेशल डाइस 5,000 का है, तो ये हो गया 15,000, ठीक है। अभी ये सब मैं कंप्यूट करके इधर वो लिख रहा हूं, 200 into 25 into 6, 30,000, आगे 175 into 30 into 5, 26,250। फिर 150 into 25 into 4 मतलब 15,000। तीनों को ऐड करो 71,250। तीनों को ऐड करो प्लस 92,000 प्लस 15,000, 178,250। ठीक है, आगे works overheads which are variable, works overheads which are variable 100% of wages. तो बेटा वेजेस कितना था 71,250, उसका 100% मतलब सेम ही हो जाएगा ना 71,250। ठीक है, उसके बाद फिक्स्ड वाला पार्ट 50% ऑफ वेजेस, वेजेस 71,250 था, उसका 50% लो अपने कैलसी के ऊपर, 71,250 इंटू 50%, 35,625, ऐड करो 106,875। ठीक है, प्लस 178,250, 285,125। उसके बाद Administration overheads general 26,313, 26,313। उसके बाद 56,625, 56,625, 368063। ठीक है, चलो उसके बाद सेल्स, सेल्स जो तुम्हारा है जरा ध्यान से देखना, सेलिंग प्राइस इज 400 पर टन। मेरे को जरा बोलो कितना टन बेचा, बेचा सर हम लोगों ने 1000 टन बेचा सर, तो 400 तो पर यूनिट है, 1000 टन बेचा तो ये वाला फिगर कितना आ जाएगा 4 लैक्स। तो प्रॉफिट योर बैलेंसिंग फिगर 31,397। ठीक, अच्छा पर यूनिट वाला काम वो तुम्हारा है या फिर मैं कर ही देता हूं, वो एक ही मिनट का काम है बेटा। You have to be dividing by 1000 everywhere, क्योंकि 1000 was a quantity produce no. अभी तुमको इतना समझ में आएगा, इसका पर यूनिट तुम लोग अभी निकाल सकते हो। सब लोग मेरे को जरा सोच के बोलो इसका पर यूनिट क्यों निकाल सकता हूं?
क्योंकि इस question के अंदर WIP stock है ही नहीं। So these three figures, in fact these four figures, यहां तक everything should be divided by quantity produced of finished goods plus WIP, लेकिन WIP तो है ही नहीं, तो all of them should be divided by quantity produced of finished goods. So quantity produced of finished goods तो है ना यार तुम्हारे पास, that is कितना टन्स, 1000। तो this is 92, 71.25, 15, 178.25, 106.875, 285.125, उसके बाद 26.313, 56.625, 368.063, 31.397। काम खत्म हो गया तुम्हारा। एक नोट अपना बाकी था, यहां पे जरा लिखना नोट फर्स्ट। उसको वर्किंग नोट नहीं बोला क्योंकि उसके ना कुछ कैलकुलेशन वाला पार्ट नहीं है, तो एक ही चीज था, उसको नोट बोल के we all will finish. You all can write down Administration overheads have been assumed to be general. Administration overheads have been assumed to be general. चलो, this question is all together done. बस इस question के case study shorts के अंदर अभी तुम लोग को यहां पर जो तीन चीजें वो, अ, बोली याद रखना। Per unit column is only required if there are finished good stocks to be valued. इस question के अंदर finished good stock नहीं था तो अपने को per unit column की कोई जरूरत नहीं थी। लेकिन point number 3, in this question we prepare per unit column because of the instructions of the problem, उसके ऊपर कुछ होता ही नहीं। And in this question there are no opening and closing stocks of finished goods, hence quantity produced of finished goods is equal to quantity sold of finished goods. ठीक है, I think that much was all enough. Now just before I proceed and end this particular lecture, तुम्हारे पास दो question हैं जो मॉड्यूल के हैं which you are supposed to be तो finishing. Okay, तो वो खत्म करना। हर एक होमवर्क सेक्शन का question brown colour में होगा, उसके बाद उसके आंसर्स मैंने यहां पर नीचे दिए रहेंगे। नोटबुक के अंदर तुमको तकरीबन एक साइड वो चाहिए रहेगा in this case to finish off the question तकरीबन। ऑल्दो ये वाला चीज तुमको बहुत ज्यादा काम में नहीं आएगा अगर तुम लोग रोज का रोज होमवर्क करने वाले हो तो, ठीक है, नहीं करने वाले फिर एक साइड छोड़ देना। हिंट्स एंड अजम्पशंस इस question के अंदर नहीं चाहिए because it is very simple. Most crucial, exam के अंदर your speed has to be good along with neatness. Okay, तुमको कितना टाइम लगना चाहिए इस question का, वो वॉच इधर है, 12 मिनट्स और 4 सेकेंड से ज्यादा नहीं लगना चाहिए, ठीक है। वो तो सर 4 सेकेंड्स आपने क्या कैलकुलेशन किया? नहीं किया, 12 मिनट्स ही लिखने का था, लेकिन 12 लिखता तो अजीब लग रहा था, बाकी सारा एरिया ब्लैंक वगैरह वो लग रहा था, तो 12 मिनट्स एंड 4 सेकेंड्स, ठीक है। तो आपको question नंबर 4 करना है और आपको question नंबर 5 करना है, वो भी ब्राउन के अंदर ही है। All brown questions are suppose to be done by you all, ठीक है। चलिए, I am all done for today. Hi guys, welcome to the tip of the day. हर चैप्टर के एंड में और हर चैप्टर के हर लेक्चर के एंड में there will be tips provided. 15 chapters, I have got 15 tips for you all. और हर लेक्चर के एंड में of the same chapter same tip will be there, ताकि तुम्हारे दिमाग के अंदर भी रहे। Today we are going to be having the first tip and something for me that is most important, marks and your time that you devote to your studies are not proportional to each other. कई लोग 16 घंटे पढ़कर भी पास नहीं होंगे, कई लोग 8 आवर्स पढ़ के भी रैंक लेकर आ जाएंगे। It is not dependent upon how God gifted intelligence is. It is all about what your concentration level is whenever you are trying to be studying. जो भी पढ़ाई करो अच्छे तरीके से कंसंट्रेट करके करो। It goes a very long way in life in trying to improve yourself. 8 hours, cut yourself out from many things. अगर आप 8 hours का टारगेट रखे हुए हो तो 8 hours बाकी चीजों की तरफ मत सोचो। तुम्हारा फ्रेंड्स कितना पढ़ाई कर रहा है, नेटफ्लिक्स के ऊपर क्या मूवी आ रही है, keep all those things aside. It is 8 hours that you are going to be giving to your studies per day. If you are going to be giving for 8 hours, more the better. लेकिन more के चक्कर के अंदर अपना क्वालिटी ऑफ कंसंट्रेशन खराब नहीं करो। Study in a wiser way. जितना पढ़ाई करते हो उतना अच्छे तरीके से पढ़ाई करो। Honestly for me 8 to 10 hours is more than enough for you all to be getting a rank also. It's only that how you are spending those 8 to 10 hours without talking to your friends for anything except the doubts. You are not keeping your phone with you and trying to have the distractions. तो 8 hours to 10 hours continuously या फिर in breaks, whatever your mind allows, लेकिन अच्छे तरीके से उतना पढ़ाई कर लो, that should be sufficient enough. This is my first tip of the day. This tip usually is there for those students जो लोग हमेशा एक question पूछते हैं, सर पास होने के लिए कितने घंटे पढ़ाई करना चाहिए? This is the answer to all those students. Thank you guys. I will see you all with the tips of the day now in chapter number 2. Bye.